दर्मनगरी कुरुक्षेत्र के सनीहित सरोवर पर भगवान श्री लक्ष्मी नारायन मंदिर अती प्राचीन स्थित है जिसका निर्माण चोलवंश काल में बाबा शिवगिरी जी की प्रेणा से करवाया गया था चोल शाश को द्वारा बनाए गए मंदिर में अनेक मंदिर अती विशिष्ट वास्तु कलावाले हैं जिन में लक्ष्मी नारायन का मंदिर एक है ये मंदिर भूतल से उपर उचाई पर बनाया गया है मुख्य मंदिर तक पहुँचने ही तू चोड़ी चोड़ी सीडियां बनाई गई है इस मंदिर को सीक वाला मंदिर भी कहते हैं क्योंकि ये बिलकुल सीधा खड़ा हुआ है मंदिर में शिरी विश्णु जी, शिरी लक्ष्मी जी तथा गड़पती जी की पीले वस्त्रों वा अलंकरणों से सुसजित सुन्दर मूर्तियां इस्थापित है इन मूर्तियों के ठीक सामने भगवान लक्ष्मी नारायन की सवारी गरुण भगवान की मूर्ति भी स्थापित है इस मंदिर का इतिहास बहुत पुराना है कई वर्ष पहले औरंग जेब ने इस मंदिर से सोने के कलश को लूट लिया था जिसके बाद नाभा के महराजा ने अश्थ धातू से बना हुआ कलश इस मंदिर के उपर लगवाया जो की धरती से एक सो पच्चीज़ था